नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को अपने मासिक रेडियो कार्यक्रम मन की बात में लद्दाख की गलवान घाटी में 20 भारतीय सैनिक की शहादत, भारत में संक्रमण का विकराल होता स्वरूप और देश में मानसून की आमद के बीच देश को संबोधित किया। इस दौरान पीएम मोदी ने कहा कि इन सब के बीच हमारे कुछ पड़ोसी द्वारा जो हो रहा है, देश उन चुनौतियों से भी निपट रहा है। पीएम मोदी ने कहा कि कुछ दिन पहले देश के पूर्वी छोर पर तूफान अम्फान आया तो पश्चिमी छोर पर साइक्लोन। कहीं कई राज्यों में हमारे किसान भाई बहन टिड्डी दल के हमले से परेशान हैं, कुछ नहीं भी देश के कई हिस्सों में छोटे छोटे भूकंप सामने आ रहे हैं। ऐसे में इन सभी चुनौतियों को देखते हुए लोग साल 2020 को खराब कह रहे हैं, तो साल 2020 को खराब न माने। लोग अक्सर बोल रहे हैं कि साल 2020 कब जाएगा। पीएम मोदी बोले कि मुश्किलें आती है, संकट आते हैं, लेकिन आपदाओं की वजह से साल को खराब मानना ठीक नहीं है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 29 जून से 2 जुलाई तक कुछ जिलों में हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार सात जिलों में सामान्य से कम बारिश हुई है। इसमें अधिकतर संथाल परगना के जिले हैं। झारखंड के कोयलांचल और संथाल परगना में वज्रपात से जान माल की हानि का खतरा ज़्यादा बढ़ गया है। रविवार वज्रपात से छह लोगों की जान चली गई है। दूसरे तरफ वज्रपात के खतरे को देखते हुए धनबाद जिला प्रशासन ने अलर्ट जारी किया है। पारा शिक्षकों को अप्रैल से नहीं मिला मानदेय। राज्य के पैंसठ हजार पारा शिक्षकों को अप्रैल से मानदेय का भुगतान नहीं हुआ है। इस कारण उनका आर्थिक स्थिति लगातार दयनीय होती जा रही है। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के कार्यकारी सदस्यों ने बताया कि पारा शिक्षक निरंतर अपनी सेवाएं देते रहे हैं। संघर्ष मोर्चा ने मुख्यमंत्री से पारा शिक्षकों का मानदेय भुगतान कराने की अपील की है।
झारखंड में आज तेईस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो गिरिडीह से चार, गढ़वा चार, पूर्वी सिंहभूम चार, हजारीबाग दो, लोहरदगा दो, कोडरमा दो, सरायकेला दो, रांची एक, पश्चिमी सिंहभूम एक, बोकारो से एक है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या तेईस सौ बयालीस से बढ़कर तेईस सौ पैंसठ हो गई, जबकि सत्रह सौ तिरानवे लोग स्वस्थ हुए और तेरह की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पाँच लाख उनचास हज़ार एक सौ संतानवे है, जबकि तीन लाख इक्कीस हज़ार सात सौ चौहत्तर लोग स्वस्थ हुए और सोलह हज़ार चार सौ सतासी की मृत्यु हो गई। आपको बता दें कि भारत में आज कुल उन्नीस हज़ार छः सौ दस नए केस मिले हैं।
झारखंड में तेरहवीं मौत साहिबगंज निवासी। झारखंड में संक्रमण से तेरहवीं मौत दर्ज की गई है। साहिबगंज का पैंसठ वर्षीय मरीज की मौत हुई है। वह निजी अस्पताल में भर्ती था। व्यक्ति की मौत होने के बाद रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। ऐसे में झारखंड में संक्रमण से मरने वालों की संख्या तेरह हो गई है। अस्पताल प्रबंधक के अनुसार मरीज को गंभीर अवस्था में अस्पताल लाया गया था। इलाज के दौरान सैंपल लिया गया था, जो मौत होने के बाद रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। आपको बता दें कि मरीज की मौत शनिवार की सुबह हो गई थी।
गलत दिशा में वाहन चलाया तो होगा मुकदमा। सड़क सुरक्षा के तहत राजधानी में सड़कों पर गलत दिशा में वाहन चलाने वालों के खिलाफ ट्रैफिक पुलिस ने अभियान शुरू कर दिया है। रांची ट्रैफिक एसपी के अनुसार 25 चालक ऐसे पकड़े गए हैं जो गलत दिशा में वाहन चला रहे थे। आपको बता दें कि सभी का वाहन जब्त कर मामले को मुकदमा चलाने के लिए कोर्ट में रिपोर्ट भेजी गई है। मालूम हो कि अभियान की शुरुआत इसलिए की गई है कि मेन रोड, हरमू बाईपास सहित दूसरे इलाके में लोगों द्वारा शॉर्टकट के लिए गलत दिशा में वाहन चलाने की सूचना मिल रही थी। पटना सिकंदराबाद स्पेशल ट्रेन रांची होकर जाएगी। पटना सिकंदराबाद स्पेशल ट्रेन अब रांची होकर आवाजाही करेगी। यह ट्रेन सिकंदराबाद से राउरकेला, रांची, मुरी, बोकारो, धनबाद, चितरंजन, मधुपुर, जसीडीह, झांसा, क्यू होकर पटना के लिए आवाजाही करेगी। रेलवे अधिकारियों के अनुसार यह ट्रेन सिकंदराबाद से मंगलवार और रविवार को, जबकि पटना से गुरुवार और मंगलवार को प्रस्थान करेगी। रेल मंडल के सीपीआरओ के अनुसार इसकी स्पष्ट आधिकारिक सूचना नहीं मिली है, लेकिन उम्मीद है कि यह ट्रेन चलेगी। झारखंड के सात जिलों में बिजली की कटौती करेगा डीवीसी। बकाया को लेकर डीवीसी ने एक बार फिर झारखंड के सात जिलों में एक जुलाई से बिजली कटौती करने की चेतावनी दी है। इन जिलों में धनबाद, गिरिडीह, बोकारो, कोडरमा, रामगढ़, चतरा और साहिबगंज सम्मिलित है। डीवीसी ने इस संबंध में झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड को सूचित किया है। अपनी कार्यशैली में सुधार लाए अधिकारी, नहीं तो होगी कार्रवाई। मिथिलेश ठाकुर। झारखंड सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री सह गढ़वा क्षेत्रीय विधायक मिथिलेश ठाकुर ने डंडा प्रखंड के जनता दरबार लगाकर ग्रामीणों की समस्या सुनी। इस मौके पर मंत्री श्री ठाकुर ने प्रखंड विकास पदाधिकारी को साप्ताहिक जनता दरबार आयोजित करने का निर्देश दिया और कहा कि प्रखंड के सभी छोटे बड़े अधिकारियों की उपस्थिति अनिवार्य रहेगी। मंत्री से ग्रामीणों द्वारा तरह तरह के शिकायत मिलने पर प्रखंड के अधिकारियों को फटकार लगाते हुए पुरानी परंपरा को बंद करने का कहा और चेतावनी भी दी कि शिकायत मिलने पर भ्रष्टाचारी को बख्शा नहीं जाएगा। रांची नियोजन निदेशक का पद रिक्त, प्रवासी मजदूर परेशान। लॉकडाउन लागू होने के बाद राज्य में बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर लौटे हैं। ऐसे में सभी प्रवासी मजदूरों के नियोजन का समय है जिसे रोजगार मिल सके, लेकिन लगभग एक माह से राज्य में नियोजन निदेशक का ही पद रिक्त है। आपको बता दें कि राज्य में संचालित सभी नियोजनालयों में बेरोजगारों के निबंधन से लेकर उन्हें रोजगार दिलाने के कार्यों की निगरानी और संचालन नियोजन निदेशालय द्वारा होता है। लोहरदगा में एक जुलाई से शहर में चलेगा विशेष सफाई अभियान। लोहरदगा उपायुक्त आकांक्षा रंजन की अध्यक्षता में नगर विकास विभाग की बैठक हुई, जिसमें कार्यपालक पदाधिकारी नगर परिषद को 1 जुलाई से 15 जुलाई तक शहर में विशेष सफाई अभियान चलाने का निर्देश दिया गया। उपायुक्त ने कहा कि इस विशेष अभियान में उन इलाकों को विशेष रूप से सम्मिलित किया जाना है जहां नियमित तौर पर लोग इधर उधर कचरा फेंकते हैं तथा उन पर कानूनी कार्रवाई भी करें।
झारखंड में राजनीति ने पकड़ा डिजिटल ट्रैक, बीजेपी 33 लाख लोगों तक पहुंची। संक्रमण काल में राजनीति ने अपना चोला बदल लिया है। डिजिटल प्लेटफॉर्म पर राजनीतिक दलों की सक्रियता अचानक बढ़ गई है। वर्चुअल संवाद और रैलियों का दौरा तेज हो गया है। भाजपा ने वर्चुअल रैली की शुरुआत कर न सिर्फ अन्य दलों से बढ़त बनाई है, बल्कि 27 दिनों में भाजपा ने 33 लाख लोगों तक पहुंचने का कीर्तिमान बनाया है। भारतीय तीरंदाज दीपिका की शादी 30 जून को। अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाज दीपिका कुमारी की शादी की रस्में शुरू हो गई है। 28 जून रविवार को मटकोड़वा मड़वा जैसी रस्में हुई। दीपिका की शादी 30 जून को ओलंपिक तीरंदाज अतनु दास के साथ होगी। इसमें राज्यपाल, मुख्यमंत्री एम एस धोनी समेत कई प्रमुख हस्तियों को निमंत्रित किया गया है। रांची यूनिवर्सिटी में दाखिला शुरू। रांची विश्वविद्यालय में यूजी पीजी में नामांकन की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। विवि प्रशासन ने नामांकन संबंधित सभी सूचनाएं 30 जून तक चांसलर पोर्टल पर अपलोड करने का निर्देश दिया है। चांसलर पोर्टल पर पीजी विभागों व कॉलेजों में विषयवार आरक्षण नियम सहित अन्य जानकारी अपलोड किया जाएगा। झारखंड में चल रहा है काढ़ा खौफ का कारोबार। संक्रमण से डरे लोग इससे बचाव के लिए हर संभव प्रयास कर रहे हैं। राजधानी रांची में होम्योपैथी ड्रॉप और इम्यूनिटी काढ़ा के दम पर बचाव का दावा किया जा रहा है। इससे जुड़े दवाओं की बिक्री की जा रही है। काढ़ा के लिए 200 से 250 और होम्योपैथी ड्रॉप के लिए 250 से 300 की वसूली हो रही है।
सोशल मीडिया पर सबसे लोकप्रिय सीएम बने हेमंत। सोशल मीडिया पर झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren की लोकप्रियता लगातार बढ़ती जा रही है। 27 दिसंबर 2019 को सीएम पद की शपथ लेते ही ट्विटर पर श्री सोरेन के बत्तीस हज़ार फॉलोअर थे। वहीं पिछले छह माह में ट्विटर पर उनके फॉलोअर की संख्या बढ़कर तीन लाख पंचानवे हज़ार हो गई है। इधर फेसबुक पर भी उनके फॉलोअर लगातार बढ़ते आ रहे हैं। वर्तमान में फेसबुक पर इनके कुल चार लाख बयालीस हज़ार फॉलोअर हो गए हैं। सीएम के ट्वीट से विभिन्न जिला के डीसी, एसपी और अन्य अधिकारी भी जुड़ रहे हैं। साथ ही विपक्षी दल भाजपा के नेता ढुलू महतो व लुइस मरांडी भी हैं। आंकड़े बताते हैं कि पूर्व मुख्यमंत्री की तुलना में Hemant Soren सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा लोकप्रिय सीएम हैं। रघुवर सरकार के भ्रष्टाचार की खुल रही पोल, झामुमो। झामुमो ने कहा है कि रघुवर दास अपने सरकार से संगठित लूट का सिस्टम बना कर गए थे। अधिकारियों को लगा कि वही सिस्टम जारी है। अब झारखंडियों का हक लूटने वालों की जांच होगी और जेल जाएंगे। झामुमो ट्वीट हैंडल से पार्टी ने भाजपा पर पलटवार किया है। भाजपा में सरकार पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे। इधर मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अपनी पार्टी की ओर से जारी बयान को ट्वीट किया। पार्टी प्रवक्ता सुप्रीमो भट्टाचार्य ने कहा कि लूट खसोट के सारे मामले सामने आ रहे हैं, जांच हो रही है, भ्रष्ट लोगों की जगह होटवार जेल में होगी।
कृषि सेवा में 30 साल से नहीं हुई बहाली। झारखंड में आज भी 1990 में बहाल कृषि सेवा के अधिकारी ही काम कर रहे हैं। इसके बाद इस सेवा के अधिकारी की बहाली नहीं हुई है। हालांकि कृषि सेवा के अलग अलग कैटेगरी में इक्का दुक्का अधिकारियों की बहाली उन्नीस सौ पंचानवे से छियानवे तक हुई है। इस तरह कृषि सेवा में मोटे तौर पर 1990 में बहाली ही हुई है। राज्य में कृषि सेवा का कार्य संभाल रहे हैं। अधिकारियों की बहाली नहीं होने से राज्य के कृषि विश्वविद्यालय से हर साल पढ़ाई पूरी करने वाले विद्यार्थियों को भटकना पड़ रहा है, जबकि राज्य में दो तिहाई से अधिक पद रिक्त हैं। हेमंत सरकार झारखंड को जंगल राज की ओर ढकेल रही बीजेपी। भाजपा प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल महादेव ने कहा कि हेमंत सरकार के कार्यकाल में अपराधी बेलगाम हो गए हैं, संगठित गिरोह फोन से पनपने लगे हैं। इसके अतिरिक्त सरेआम दुष्कर्म की घटनाएं भी होने लगी है। हेमंत सरकार झारखंड को जंगल राज की ओर ढकेल रही है। भाजपा सरकार में विधि व्यवस्था ठीक करने की मांग करती है कि अगर तत्काल ठोस कदम नहीं उठाए गए तो भाजपा आंदोलन के लिए मजबूर होगी। दूसरे राज्यों में अब भी फंसे हैं झारखंड के अट्ठाईस हजार प्रवासी मजदूर। झारखंड के अट्ठाईस हजार प्रवासी मजदूर अभी भी दूसरे राज्यों में फंसे हुए हैं। ये लोग झारखंड सरकार से खुद को बुलाने की गुहार लगा रहे हैं। राज्य सरकार के हेल्पलाइन नंबर पर फोन कर इन लोगों ने नौकरी छूट जाने के कारण खुद को संकट में बताया है और यह भी बताया है कि खाने के भी लाले पड़े हुए हैं। आपको बता दें कि सबसे अधिक प्रवासी मजदूर महाराष्ट्र में फंसे हुए हैं। यहाँ के पाँच हज़ार से अधिक प्रवासी झारखंडियों ने राज्य सरकार के हेल्पलाइन नंबर पर खुद को झारखंड वापस बुलाने की गुहार लगाई है। धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही। कल से आपको प्रतिदिन 25 वीडियो मिलते रहेंगे। तो आज के लिए बस यही।